हलो, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि लास्ट वीडियो में DAVCET की एक्जाम चार गुरूप के लिए होती है अब उसके फॉर्म आ चुके है तो इस वीडियो में आपन जानते हैं कि उसके फॉर्म कि last date क्या है कितने रुपे से लग रहे हैं कौन-कौन से गुरूप के लिए क्या बनना है यह सब चीटे मैं आपको आज इस वीडियो में पूरी बात करते हैं पन ठीक है यह एक्जाम पहले ही मैं आपको पता चुका हूँ चार गुरूप के लिए होती है गुरूप A, गुरूप B, गुरूप C, गुरूप D यह गुरूप अप्टर 12 एक्जाम गुरूप B और गुरूप C के लिए रहती है गुरूप B की एक्जाम कॉमर्स स्टुएंट्स के लिए रहता है इसको कॉमन गुरूप कहते हैं science student भी group B का form बढ़ सकता है group C की exam science group के लिए रहती है PCM और PCB students के लिए रहती है after graduation group A, group B के form अविलेबल है तो ये सब form के लिए DABP में online exams हो रही है इन 4 groups के लिए आप online form बढ़ सकते हैं group A, group B, D इसके लिए exam A की दिन exam होगी 4 groups के लिए 22 माई को दो shift में exam होगी group A, group C की exam 10 वजे से लेके 11.50 तक होगी ये shift डिल गंटे का exam होगा और group B, group D की noon shift में 2 से लेके 3.50 तक online exam होगी इसके लिए application shift से 1550 रुपे portal 4 अलग है अगर अपन total देके जाए तो 16 रुपे इसके form बनने के लिए लगेंगे ऐसा और application form की जो फीज है आप credit card, debit card, net card, banking, कोई भी cyber campus आप भर सकते हैं इसका online form भराएगा second condition online इसकी exam online होगी computer best exam होगी इसके लिए center होगे इंदोर, देवाज, वोपाल, जावलपूर और most of जो इंदोर के student है उनको इंदोरी center मिल जाता है वैंगलो और यह सभी center है last date है, online submission के लिए 10 मई 2018 के लिए और जो भी इसकी information है और भी date, university वो आप इस website पर देख सकते हैं, result से लेके सब कुछ आपको इस पूरी website पर मिल जाएगा तो जो बच्चों ने preparation किया है वो सब online पर कई बच्चों इसकी exam का form पर भी दिया होगा और जिन लोगों ने नहीं भराया, वो भर दें इसके अंदर पूरी information से आप इस website के अंदर जाएगे, सब सेट बगरा सब कुछ आपको मिल रहेगा और इकोछी जो बच्चे group C की तयारी कर रहे है वो बच्चे group B, group C की दोनों के फॉर्म भर सकते हैं एक ही फीस में दोनों फॉर्म भर सकते हैं क्योंकि group B, group C की जो फीस है, वो common फीस है तो आप समझ गया होंगे फॉर्म कैसे बनना है, एक बार बचा जिता हूं आपको जो बच्चे 12 कॉमर्स से पास आउट हैं, वो group B के exam का देट है 22 माई को, last date है इसकी 10th of May, 1550 रुपे इसका पूरा चार्जेस रहेगा दो exam में, दो सुर्प में इसकी exam होगी, 22 माई को दो सुर्प में इसकी exam होगी, group A group C की exam 10 से लेके सुबह 11 बच तक होगी, और group B, group D की exam 2 बचे से लेके 3,5 बच तक होगी, ये दोनों exam एक ही दिन होगी, online exam होगी, computer based exam होगी, minus marking होता है, ये सब पूरी information मैंने मेरे दूसरे वीडियो में डाल रखा है अगर आपकी कोई भी कोई है, कुछ भी है तो नीचे comment box में लिकेगा, या मेरे से contact कीजेगा, आपकी फूरी जो भी कोई है मैं solid करूँगा, हाँ, वीडियो हम बना रहे है आपका काम है, like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, thank you